Hello friends, welcome to my YouTube channel Golden Arc Academy. जैसा कि आप मुझे जानते हैं, मैं निशांत आप लोगों के लिए मैथ्स के नए नए ट्रिक्स लेके आता हूं। तो बहुत से लोग मुझसे बोल रहे थे कि सर फिजिक्स का सेशन स्टार्ट किया जाए आने वाले बीपीएससी एनटीपीसी को फोकस में रखते हुए। तो इसलिए मैंने भी काफ़ी सोचा, मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए फिजिक्स का सेशन स्टार्ट किया जाए जो आगामी परीक्षाएं जैसे बीपीएससी एनटीपीसी उसमें आपके सारे फिजिक्स के क्वेश्चंस कवर हो पाएँ और आप फिजिक्स में अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो आज से हम लोग पर डे बीपीएससी को पॉइंट ऑफ व्यू में, बीपीएससी को टारगेट रखकर हम बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। I hope आप लोग मेरे चैनल golden arc academy को ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो चलिए आज से हम लोग शुरू करते हैं फिजिक्स का नया सेशन। और आप लोगों के लिए चैप्टर वाइज मैं हर चैप्टर से कंटेंट लेके आऊँगा, जो इम्पोर्टेंट कंटेंट है जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उसको मैं सीरियल वाइज करवाऊंगा और पिछले प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी चैप्टर वाइज मैं करवाऊंगा। I hope आप लोग मेरा चैनल Golden Arc Academy को जरूर सपोर्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फिजिक्स का सेशन। तो फिजिक्स के सेशन में हम लोग चैप्टर वाइज कॉन्सेप्ट को डील करेंगे, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को डील करेंगे और जो एग्जाम से पूछे गए हैं उन सवालों पे फोकस करेंगे। पिछले कई सालों के क्वेश्चंस को यहाँ पे सॉल्व करेंगे और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसको भी हम लोग यहाँ पे डील करेंगे। तो इस प्रकार हम लोग फिजिक्स के हर चैप्टर से जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं उनको सीखेंगे और उस पर जो बेस्ट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए चलते हैं, आज का सेशन शुरू करते हैं। तो आइए चलते हैं हम लोग फिजिक्स के इंट्रोडक्शन क्लास। तो आज हम लोग फिजिक्स का इंट्रोडक्शन लेंगे। फिजिक्स फिजिक्स का हिंदी भौतिकी होता है, सब लोग जानते हैं। फिजिक्स को हम लोग हिंदी में भौतिकी कहते हैं। फिजिक्स शब्द की उत्पत्ति फ्यूसिस फ्यूसिस शब्द से हुई है, जो एक ग्रीक से लिया गया ग्रीक वर्ड है फ्यूसिस, जिसका अर्थ होता है प्रकृति। फ्यूसिस शब्द का अर्थ होता है प्रकृति। तो इसका अर्थ हुआ कि हम लोग फिजिक्स में प्रकृति से संबंधित घटनाओं का अध्ययन करते हैं। तो फिजिक्स में हम लोग प्रकृति से संबंधित घटनाओं का अध्ययन करते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट है father of physics. Father of physics Galileo कहा जाता है।
गैलीलियो को फादर ऑफ फिजिक्स कहा जाता है। एक और क्वेश्चन आता है, father of modern physics, father of modern physics Albert Einstein को कहा जाता है। Father of modern physics Albert Einstein को कहा जाता है। तो फिजिक्स के पिता गैलीलियो और मॉडर्न फिजिक्स आधुनिक भौतिकी के पिता अल्बर्ट आइंस्टाइन को कहा जाता है। अब हम लोग बात करेंगे फिजिक्स में यूज होने वाले कुछ राशियां, कुछ क्वांटिटी। तो फिजिक्स में यूज होने वाले राशि, फिजिक्स में जो राशियां यूज होंगी, जो क्वांटिटी यूज होंगी, उसे हम लोग फिजिकल क्वांटिटी कहेंगे, क्योंकि वो फिजिक्स में यूज हो रही है, इसीलिए हम लोग उसे फिजिकल क्वांटिटी कहेंगे। फिजिकल क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी से क्या अर्थ होता है? फिजिक्स में कोई भी चीज मेजर होता है तो वो एक एग्जैक्ट वैल्यू देता है। इस साइंस में हम लोग किसी भी चीज का एग्जैक्ट वैल्यू मेजर कर सकते हैं। तो फिजिक्स में क्वांटिटी को मेजर करने के लिए हम लोग सबसे पहले मेजरमेंट का कॉन्सेप्ट लेंगे। तो मेजरमेंट, मेजरमेंट में हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का मेजरमेंट हम लोग लेते हैं तो उसमें दो चीजें होती है। एक होता है न्यूमेरिकल वैल्यू, एक होता है उसका unit, मात्रक। मेजरमेंट के लिए एक होता है न्यूमेरिकल वैल्यू और एक होता है मात्रक। इन दोनों को मिला करके किसी भी क्वांटिटी को हम लोग मेजर करते हैं। तो आइए देखते हैं, जैसे फिजिकल क्वांटिटी, जैसे एक लंबाई हमको मेजर करनी है, किसी का लेंथ हमको मेजर करना है, तो उसके लिए हम लोग जो सर्वमान्य है क्वांटिटी, जैसे मीटर, जो ऐसा unit है लेंथ का, लंबाई का, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग मेजर करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लंबाई को एक मीटर से ये कितना गुना है, जैसे किसी भी चीज को मेजर करने के लिए एक मीटर होता है, तो मीटर स्केल से हम लोग मेजर करते हैं, तो वो एक मीटर का कितना टाइम्स है वो हम लोग मेजर करते हैं। जैसे मान लीजिए हम एग्जांपल के लिए फाइव मीटर, ये हम लोगों ने लिया। तो ये फाइव जो है ये हमारा न्यूमेरिकल वैल्यू आ गया और ये मीटर जो इसका unit आ गया, जो इसका मात्रक आ गया। तो हम लोग किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए दो चीजों का होना जरूरत जरूरी है। दो चीजें चाहिए, एक न्यूमेरिकल वैल्यू और दूसरा उसका मात्रक। तो इन दोनों को मिला करके हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर सकते हैं। तो मेजरमेंट के लिए हमें दो चीजों की आवश्यकता होती है, एक न्यूमेरिकल वैल्यू और एक उसका मात्रक। तो हम लोग समझ पा रहे हैं इस चीज को। अगर इसमें कोई भी दिक्कत है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Unit, unit को हम लोग मात्रक या राशि ये बोलते हैं। Unit का हिंदी मात्रक या राशि। किसी भी, अभी हम लोगों ने देखा, किसी भी क्वांटिटी को, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए, निरूपित करने के लिए हमें दो चीजों की आवश्यकता होती है। पहला न्यूमेरिकल वैल्यू, जो उसका न्यूमेरिकल वैल्यू है, और दूसरा जो राशि है, जो उसका मात्रक है। तो यूनिट्स को हम लोग बेसिकली तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। पहला फंडामेंटल unit, मूल राशियां, इसे हिंदी में मूल राशियां, मूल राशि। दूसरा डिराइव्ड unit, व्युत्पन्न राशि, और तीसरा सप्लीमेंट्री unit, संपूरक राशि। इस तरह हम लोग यूनिट्स को तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फंडामेंटल यूनिट्स के बारे में बात करेंगे। वो unit जिसे किसी और राशि पे डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, उसे हम लोग फंडामेंटल राशि कहते हैं। जैसे लेंथ, लेंथ को हम लोग मेजर करते हैं मीटर से, तो लेंथ को मेजर करने के लिए किसी और दूसरे चीज पे डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, उस राशि को फंडामेंटल unit बोल सकते हैं। डिराइव्ड unit, व्युत्पन्न राशि, वे राशियां जो फंडामेंटल यूनिट्स पे आधारित होती हैं, जिसे लिखने के लिए हमें फंडामेंटल यूनिट्स का सहायता लेना पड़ता है, इसे व्यक्त करने के लिए उस राशि को व्युत्पन्न राशि कहते हैं। और सप्लीमेंट्री, संपूरक, ये दो है, आगे हम लोग चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो इस तरह हम लोग फंडामेंटल, डिराइव्ड और सप्लीमेंट्री तीन तरह की राशियां होती है, ये हम लोगों ने देखा। अब हम लोग चलते हैं सिस्टम ऑफ यूनिट्स के तरफ। सिस्टम ऑफ यूनिट्स, तो यूनिट्स को डिनोट करने के लिए, लिखने के लिए अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग टाइम में हम लोग डिफरेंट टाइप्स यूज किया करते थे। जैसे M K S system, C G S system और F P S system. System of units में हम लोग मात्रकों को डिनोट करने के लिए, लिखने के लिए, निरूपित करने के लिए इन तीन सिस्टम्स को यूज किया करते थे। पहला M K S system, metre kilogram second, दूसरा सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड और तीसरा फुट पाउंड सेकेंड। इस तरह से हम लोग तीन जो बेसिक यूनिट्स है, लंबाई, द्रव्यमान और समय, उसे व्यक्त करने के लिए एम के एस सिस्टम में मीटर किलोग्राम सेकेंड यूज करते थे। सी जी एस सिस्टम में हम लोग सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड यूज करते थे और एफ पी एस सिस्टम में फुट और द्रव्यमान को पाउंड और समय को सेकंड में व्यक्त किया करते थे। हम लोगों ने यहाँ देखा MKS, CGS, FPS तीनों पद्धति में जो फंडामेंटल यूनिट्स हैं उनको अलग-अलग चीज़ों में निरूपित करते हैं। जैसे यहाँ पे लंबाई के लिए मीटर लेते हैं, यहाँ पे सेंटीमीटर लेते हैं और यहाँ पे फुट लेते हैं। तो अलग-अलग जगहों पे हम लोगों को काफ़ी डिफिकल्टी होती थी किसी भी चीज़ों को व्यक्त करने के लिए। जैसे अगर हम लोग इंडिया से इंग्लैंड, इंडिया में अगर मीटर चल रहा है मेजरमेंट के लिए या केजी चल रहा है वेट के लिए, और इंग्लैंड में पाउंड चल रहा है वेट के लिए, अगर इंडिया से हम कोई भी सामान इंग्लैंड भेजते भेजते हैं तो हम लोगों ने केजी में भेजा, और इंग्लैंड से अगर कोई सामान इंडिया में आता है तो वो हमें पाउंड में भेजते हैं। अब यहाँ पे कैलकुलेशन करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है आम लोगों के लिए। तो इसी चीज़ को ध्यान में रख के नापतोल अधिवेशन में 1960 ईस्वी में ये तय किया गया कि पूरे विश्व में एक ही सिस्टम काम में लाया जाएगा, जिसे हम लोग एसआई unit कहते हैं, international standard of units, SI unit कहते हैं। तो आइए हम लोग अब एसआई unit के बारे में चर्चा करते हैं। एसआई unit तो 1960 ईस्वी में एसआई unit में हमें छह ऐसे मूलभूत राशियां मिली। पहला लंबाई, लंबाई के लिए हम लोग मीटर, जिसे हम लोग एम से डिनोट करते हैं, लंबाई जिसे हम लोग एम से डिनोट करते हैं, मीटर। लेंथ के लिए हम लोग मीटर का यूज करते हैं। और दूसरा द्रव्यमान, इसको हम लोग मास भी बोलते हैं इंग्लिश में, इसको लेंथ बोलते हैं। द्रव्यमान, द्रव्यमान को हम लोग एसआई unit में किलोग्राम, इसे केजी से डिनोट करते हैं। लंबाई को हम लोग मीटर से डिनोट करते हैं, द्रव्यमान को हम लोग किलोग्राम से डिनोट करते हैं, टाइम को सेकेंड से डिनोट करते हैं, छोटी एस। समय को हम लोग सेकेंड से डिनोट करते हैं। इसके बाद विद्युत धारा, विद्युत धारा यानी इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग एम्पियर, इसे कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। ताप, टेम्परेचर, टेम्परेचर को हम लोग केल्विन से कैपिटल के से डिनोट करते हैं। और एक ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता कैंडेला, जिसे हम लोग सीडी से डिनोट करते हैं। अब ये हमारे पास छह फंडामेंटल यूनिट्स जो हम लोगों को 1960 ईस्वी में SI international standard of units के रिकॉग्नाइजेशन पे दिया गया। 1960 ईस्वी के अधिवेशन में हमें छह मूल भौतिक राशियां दी गई। अब इसे संशोधित करके 1971 में हमें सातवां एक पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा ये सातवां, ये सेवेंथ, सेवेंथ फंडामेंटल unit है पदार्थ की मात्रा। इसे 1971 ईस्वी में शामिल किया गया, जिसे हम लोग मोल से मेजर करते हैं और इसे एमओएल मोल से डिनोट किया जाता है। तो आइए हम लोगों ने सीखा, सबसे पहला लंबाई, दूसरा द्रव्यमान, तीसरा टाइम, चौथा विद्युत धारा, पांचवा टेम्परेचर ताप और छठा ज्योति तीव्रता कैलेंडला।
और सातवां पदार्थ की मात्रा। तो इस तरह से हम लोगों ने फंडामेंटल यूनिट्स के बारे में जानकारी ली। ये सात ही हमारे फंडामेंटल यूनिट्स है एसआई unit के लिए। अब हम लोग दूसरे यूनिट्स के बारे में बात करते हैं। दूसरा unit है डिराइव्ड unit. डिराइव्ड unit वैसा unit है जो फंडामेंटल यूनिट्स पे डिपेंड करता है, यानी एक या एक से अधिक फंडामेंटल यूनिट्स को मिला करके हम डिराइव्ड यूनिट्स बनाते हैं। जैसे ये बोर्ड है, इस बोर्ड का हमें एरिया निकालना है, तो इसके लिए एरिया, एरिया निकालना है अगर, तो इसके लिए लंबाई गुना चौड़ाई करना होगा। तो लंबाई को हम लोग मेजर करेंगे मीटर से, ऐसा unit मीटर है, और चौड़ाई को भी हम लोग लेंथ ही है तो मीटर से मेजर करेंगे। तो एरिया का ऐसा unit मीटर स्क्वायर हो गया, हिंदी में से वर्ग मीटर कहेंगे। तो हम लोगों ने देखा कि डिराइव्ड unit किस पे डिपेंड करता है, फंडामेंटल यूनिट्स पे। आगे के चैप्टर्स में हम डिराइव्ड, डिराइव्ड unit के बारे में और डीप अच्छे से पढ़ेंगे और डीपली जाएंगे। तो यहाँ पे हम लोगों ने फंडामेंटल यूनिट्स के बारे में जाना और डिराइव्ड यूनिट्स के बारे में जाना। अब आगे चलते हम लोग सप्लीमेंट्री यूनिट्स के बारे में बात करते हैं। तो आइए, सप्लीमेंट्री यूनिट्स, सप्लीमेंट्री यूनिट्स दो होते हैं। पहला प्लेन एंगल्स, इसे हिंदी में हम लोग समतल कोण भी कहते हैं। दूसरा सॉलिड एंगल, इसे हम लोग हिंदी में ठोस कोण बोलते हैं। प्लेन एंगल को रेडियन में हम लोग मेजर करते हैं और इसे आरएडी से डिनोट किया जाता है। सॉलिड एंगल को स्टेरेडियन से हम लोग मेजर करते हैं और इसे एसडी से डिनोट किया जाता है। तो इस तरह सप्लीमेंट्री यूनिट्स दो हुए, एक प्लेन एंगल और दूसरा सॉलिड एंगल। तो हम लोगों ने fundamental units, derived units, derived units के बारे में हम लोग आगे के चैप्टर्स में, आगे के सेशन में जरूर पढ़ेंगे डिटेल में। और सप्लीमेंट्री यूनिट्स के बारे में जाना, जो दो है, पहला प्लेन एंगल, दूसरा सॉलिड एंगल। तो आई होप आपको इन सारी चीज़ों के बारे में अच्छे समझ में आया होगा। अगर किसी भी चीज़ में दिक्कत है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम लोग उन सवालों को ज़रूर आंसर करेंगे। और हम लोग ये सीरीज तब तक कंटिन्यू करेंगे जब तक कि आप लोगों का फिजिक्स का प्रिपरेशन एकदम बेहतर ना हो जाए। हम लोग unit वाइज तैयारी करेंगे, हर चैप्टर्स का सेशन लेंगे, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी डील करेंगे और आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी ध्यान में रखते हुए हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। इस तरह से हम लोग फिजिक्स को एक प्रॉपर वे में कंप्लीट करेंगे ताकि आप लोग फिजिक्स में अच्छे से अच्छा मार्क्स ला सके एग्जाम्स में। तो आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.